Rajasthan में तेजी से फैल रहे कोरोना वायरस का Ajmer अचानक बड़ा हॉटस्पॉट बन गया है। Ajmer में महज 12 घंटे के भीतर कोरोना वायरस संक्रमण के उनासी नए पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं। सबसे बड़ी चिंता यह है कि सभी पॉजिटिव केस एक ही इलाके में सामने आ रहे हैं। इनमें से 35 मंगलवार देर रात को सामने आए थे। वहीं बुधवार को सुबह ही प्रदेश के कोरोना पॉजिटिव मरीजों की रिपोर्ट में चौवालीस नए केस Ajmer के हैं। इसके साथ ही Ajmer में अब पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 103 पर जा पहुंचा है। तो Ajmer की बात करते हैं जो कि अचानक से हॉट स्पॉट एरिया बन चुका है Ajmer और लगातार यहां पर मामले बढ़े हैं और चिकित्सा विभाग के लिए ये एक संकट की घड़ी है क्योंकि लगातार वहां भी हॉट स्पॉट एरिया बढ़ते जा रहे हैं। तो Ajmer की आप तस्वीरें देख रहे हैं जहां पर कहीं ना कहीं लोगों में अफरा तफरी है। चिकित्सा विभाग हालांकि पूरी तरीके से मुस्तैद है, लगातार वो काम कर रहा है, लेकिन जब मामले बढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं चिंता जरूर होती है। चलिए हमारे संवाददाता नितिन इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नितिन, अचानक देखा जा रहा है Ajmer के बारे में कि हॉट स्पॉट एरिया बन गया है Ajmer और लगातार 24 घंटों की बात करें तो मामले काफी बड़े हैं। चिकित्सा विभाग लगातार काम कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं चिंता की बात जरूर है।
जरूर निश्चित तौर पर अपन कह कह सकते हैं कि पहले जब एक मामला सामने आया था जो बिहार का निवासी था, तो उससे क्षेत्र में एक ही रूम में करीब चौदह आदमी रह रहे थे। उसके बाद में पूरे एरिया में कर्फ्यू लगा दिया। उसके बाद में ना, नाइट में पैंतीस जनों जब रिपोर्ट पॉजिटिव रिपोर्ट सामने आई, उसके बाद में हलचल मच गया पूरा सिरसा विभाग में। उसके बाद में दिन में एक और रिपोर्ट आई थी, उसमें फोर्टी फोर आए थे सामने मामला। तो अभी पूरा चार थाना क्षेत्र में कर्फ्यू लगा दिया गया है।
चलिए, शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए आपका नितिन। तो हमारे संवाददाता नितिन इस वक्त Ajmer से हमें ताजा अपडेट दे रहे थे कि चार थाना क्षेत्रों में वहां पर कर्फ्यू लगा दिया गया है।